अब आप सोच रहा होंगे पाइथोन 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 की रट लगाई है हमने पाइथोन है क्या? सब पे गोई पाइथोन साम भी होता है न वाइदावे यह वो नहीं है, यह कोडिंग की एक language है प्रोग्रामिंग की एक language है जैसे मैं एक इंसान हूँ मैं वैसलाबात से हूँ आप मेरे साथ पंजाबी भी बोल सकते हैं मेरे साथ उर्दू भी बोल सकते हैं अफकोर्स मुझे जर्मन इतनी नहीं आती है जर्मन भी बोल सकते हैं थोड़ी बहुत इतनी आती है इटैलियन भी थोड़ी बहुत आती है बाकी थोड़ी थोड़ी languages बाकी भी सीखिए हुए but the thing is, मेरे साथ communicate करने के लिए you have to know कि मुझे क्या समझ आती है ऐसे ही है अब मुझे आती है पंजाबी या उर्दू समझ या इंगलिश आती है, तो you have to communicate with me in that language, इसी तरीके से जब आप computer के साथ बातें करते हैं you need to know कि computer को क्या समझ आती है, ठीक है जैसे हम इंसान है, हमने सारी जिन्दगी एक training ली होती है जुबान सीखने के लिए, इसी तरह computer जो है एक programmer है एक, sorry, machine है जिसके अंदर software install होते है ठीक है, और software जैसे python है, यह एक programming language है एक software के through, इसको install के जाता है computer के दिमाग में, ठीक है और python फिर काम करती है और उसके उपर multiple किसम के हम task जो हैं, वो task कोन कोन से है अभी मैं आपके सामने दुपारा से screen share करता हूँ and then you will see, के वो task कोन कोन से है और कैसे काम करते है सबसे पहले जो python है, इसके लिए हमारे पास sorry, this is the wrong slide python है इसके लिए हमारे पास software का install होना जरूरी है और इसके लिए हमारे पास एक software को अच्छे से चलाना जरूरी है इसकी मिसाल मैं आपको दे देता हूँ अगर आप मेरे से बात करना चाहते है you should talk to me with a medium, जैसे हम अब बात करें हमारे पास zoom है इसी तरह अगर आपने computer से बात करने you need something to use as a medium हम python के लिए जो चीज़ यूज़ करते हैं उसे बूला जाता है integrated development environment या IDE ठीक है और अगर python को आप वैसे as it is use करना है चाहिए, you can use that लेकिन IDE के साथ उसके functions और भी सामने आ जाते है ठीक हो गया so python हम एक programming language के तोर पे use करेंगे, जो एक general purpose language है, general purpose का क्या मतलब है कि ये हर काम के लिए use हो सकती है, वो काम कौन कौन से है पहला, web development दूसरा, data analytics तीसरा, data visualization चोथा, data science पांच मा, machine learning, शटा deep learning, साथ मा, AI आठ मा, natural language processing नॉमा, LLMs वोयरा बनाने के लिए दस मा, many much, more अब जो हमने पहले आपको content दिखाया है, वो सरे का सरा python पे हो जाएगा, ठीक है? और इस course के अंदर हम python को ही सीखने वाले हैं, right? तो python से गवराना नहीं है, क्योंकि python को install करने से लेके पहली line of code लिखने से लेके end तक report ने बनाने तक आपको इंशाला मैं सिखाने वाला हूँ ओके जी, तो python एक general purpose language है, जिसके उपर ये सारा काम किया जाता है, अब यहाँ पे आपको एक छोटा सा जो है वो intro मैं करवा दू, जो learning management system content in one stop shop, ठीक है?